नमस्कार दोस्तों, Unacademy ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि Unacademy जो है वो इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है, जिस पर जुड़कर आप किसी भी परीक्षा की तैयारी अपने घर रह के कर सकते हैं। यदि आप Unacademy से जुड़ते हैं तो आपको daily live classes, live test and quizzes, structured courses और अनलिमिटेड एसेस का एक बेनिफिट प्राप्त होगा। यदि आप Unacademy से जुड़ते हैं तो देश के टॉप फैकल्टी से परिचित होने का आपको अवसर मिलेगा, जिसमें सुदर्शन गुर्जर हैं, मुंडल पटेल हैं, प्रकाश कुमार हैं, मुदित गुप्ता हैं, रोमन सैनी हैं, आयुष सांघी हैं, अमन शर्मा, दीपांशु सिंह और आशीष मलिक हैं। और इसके अलावा भी और बहुत सारे टॉप मोस्ट स्टैंडर्ड की फैकल्टी जुड़ी हुई हैं और उनके नॉलेज और एक्सपीरियंस की बेनिफिट आप तभी ले पाएंगे जब आप Unacademy को सब्सक्राइब करेंगे और उससे जुड़ेंगे। I am N P Shukla, chairman Apeksha IAS Prayagraj. I am guiding civil aspirant for the last 17 years for polity and constitution, for prelims and mains examination. I also guide civil aspirant for international relation. I also conduct classes for interview for civil aspirant. Teaching and reading is my passion, my hobby. <clears throat> Unacademy जो है वो 15,500 से ज़्यादा कोर्सेज अवेलेबल कराती है और इस कोर्स से आप तभी जुड़ पाएंगे जब आप Unacademy को सब्सक्राइब करेंगे, Unacademy का आप Subscription लेंगे, जिसमें है पॉलिटी है, गवर्नेंस है, आईआर है, ज्योग्राफी है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, एनसीईआरटी समरी है, हिस्ट्री है, ऑप्शनल कोर्सेस है, इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी है, आर्ट एंड कल्चर है, करंट अफेयर्स हैं, इंडियन इकोनॉमी है, प्रैक्टिस एंड स्ट्रेटजी है, आंसर राइटिंग कोर्सेस हैं। इन कोर्स का लाभ आपको तभी मिलेगा जब आप Unacademy से जुड़ेंगे। Unacademy से जुड़ने के लिए सबसे पहले आपको Unacademy का ऐप डाउनलोड करना होगा जो गूगल के प्ले स्टोर पर अवेलेबल है। Unacademy में कई तरह के कोर्स लॉन्च किए गए हैं, लॉन्च किए जाते रहते हैं। एक प्लस कोर्सेज है, एक आइकॉनिक कोर्सेज है। अब अगर आप प्लस कोर्सेज से जुड़ते हैं तो जिसकी फीस जो है वो चालीस हज़ार पाँच सौ रुपये है छः महीने की, एक साल की फीस उनचास हज़ार पाँच सौ रुपये है, दो साल की फीस बहत्तर हज़ार रुपये है, तीन साल की फीस नब्बे हज़ार रुपये। लेकिन यदि आप मेरे कोड एन पी एस टेन के तहत जुड़ते हैं तो इसमें टेन परसेंट का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। इसी प्रकार अगर आप Unacademy द्वारा प्रोवाइड आइकॉनिक कोर्स से जुड़ते हैं तो ये सुविधाएं और बढ़ जाती हैं, ये और विस्तृत हो जाती हैं। इसमें आपको पर्सनली मेंटर्स मिल जाएगा जो आपको उस कोर्स के लिए पर्सनली गाइड करेगा। इसकी फीस जो है वो बारह महीने की चौहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये हैं और दो साल की एक लाख पंद्रह हज़ार सात सौ पचास रुपये हैं, तीन साल की एक लाख तिरपन हज़ार सात सौ पचास रुपये हैं। लेकिन यदि आप मेरे कोड एन पी एस टेन के तहत इसे जुड़ते हैं तो इसमें जो है आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। <clears throat> अब Unacademy के द्वारा जो है वो कई कोर्स, कई बैचेस अनाउंस किए गए हैं अभी इस नए सत्र के लिए, जिसमें एक सिक्स मंथ्स बैचेस कोर्सेस है फॉर UPSC CSE के लिए अठारह फरवरी से स्टार्ट हो रहा है। वन ईयर बैचेस कोर्सेस हैं, कोर्सेज फॉर UPSC CSE 2022 के लिए, ये भी अठारह फरवरी से मतलब स्टार्ट हो रहा है। इसी प्रकार two year courses GS batches courses for UPSC CSE 2023 के लिए अठारह फरवरी को स्टार्ट हो रहा है। NCERT batches for UPSC CSE for prelims examination start हो रहा है अठारह फरवरी को। तो ये तमाम बैच जो है, जो न्यूली बैच है, नए बैच है जो लॉन्च किए जा रहे हैं Unacademy द्वारा, आप इनसे जुड़ें, इनका लाभ लें। <clears throat> Unacademy ने एक बेहतरीन प्रोग्राम लॉन्च किया है जिसमें वो प्लस और आइकॉनिक को मिला के एक प्रोग्राम अनाउंस किया है, लॉन्च किया है, जिसमें सुविधा आपको दी गई है कि आप प्लस के तहत UPSC CSE ऑप्शनल को ले लें और आइकॉनिक के तहत आप UPSC CSE जीएस को ले लें। तो अगर ये सम्मिलित प्रोग्राम आप लेते हैं, आइकॉनिक के तहत जीएस जहां बड़ी सुविधाएं आपको मिल जाती हैं और प्लस के तहत ऑप्शनल विषय को, तो उसकी जो है एक साल की फीस अट्ठासी हजार सात सौ पाँच रुपये है, दो साल की फीस एक लाख इकतीस हजार चार सौ दस रुपये, पाँच सौ दस रुपये है और तीन साल की फीस एक लाख सड़सठ हजार दो सौ बीस रुपये है। इसी प्रकार अगर आप आ, प्लस के तहत Unacademy प्लस की स्कीम के तहत UPSC CSE जीएस और UPSC CSE ऑप्शनल सम्मिलित रूप से लेना चाहते हैं तो इसकी 12 महीने मतलब एक साल की फीस सत्तर हजार एक सौ तीन रुपये है और दो साल की फीस निन्यानवे हजार छह सौ अड़सठ रुपये है, तीन साल की फीस एक लाख इक्कीस हजार दो सौ रुपये है। <clears throat> हाँ दोस्तों, आज हम एक स्ट्रेटजी मतलब क्लास को लेके, आपके परीक्षा की स्ट्रेटजी को लेके मतलब आपके समक्ष उपस्थित हुए हैं और इसमें हम ias syllabus के संबंध में चर्चा करेंगे प्रीलिम्स परीक्षा के लेकर कि प्री परीक्षा में का उसका सिलेबस क्या है और उसमें किन किन विषयों को आपको पढ़ना होगा और उन विषयों को पढ़ने के लिए आ, क्या सोर्सेज, जो रिसोर्सेज आपके पास हों प्रीलिम्स परीक्षा की तैयारी के लिए, उनमें से किन को आप प्रायोरिटी दें, किस बुक्स को, किस मैगजीन्स को, किस न्यूज़पेपर को आप जो फॉलो करें, इस पर हम चर्चा करेंगे। तो ias Prelims परीक्षा के सिलेबस के प्रत्येक पेपर की जो समय अवधि होती है वो दो घंटे होती है, जैसा कि आप जानते हैं। उसमें एक फर्स्ट पेपर होता है, एक सेकंड पेपर होता है। फर्स्ट पेपर जो होता है वो जनरल स्टडीज का होता है, जिसे आप सामान्य बोलचाल की भाषा में जीएस कहते हैं, हिंदी में उसे सामान्य अध्ययन कहा जाता है।
अब सामान्य अध्ययन के पेपर में जो मतलब क्वेश्चन है, नंबर ऑफ क्वेश्चन है, वो 100 क्वेश्चन होते हैं और प्रत्येक क्वेश्चन जो है वो दो, दो नंबर का होता है। तो इस प्रकार फर्स्ट पेपर जो जीएस का पेपर है वो 200 नंबर का होता है, 200 मार्क्स का होता है। जो सेकंड पेपर है, सेकंड पेपर को जनरल स्टडीज पेपर सेकंड के नाम से जाना जाता है। हालांकि जिस नाम से चर्चित है, लोकप्रिय है, उसे हम सीसैट के नाम से जानते हैं, civil services aptitude test, civil सेवा अभिवृत्ति परीक्षा। ध्यान दीजिएगा कि ये क्वालिफाइंग पेपर है <clears throat> और इस सेकंड पेपर में नंबर ऑफ क्वेश्चन जो होते हैं वो 80 होते हैं और इनकी कुल वैल्यू जो होती है, इनका कुल वेटेज जो होता है वो 200 नंबर का होता है। इसका मतलब है कि ये 80 जो क्वेश्चन है, इनमें एक क्वेश्चन कितने नंबर का होगा? 2.5 नंबर का। जीएस में एक क्वेश्चन कितने नंबर का? 2 नंबर का, क्योंकि जीएस में 100 सवाल होते हैं और सम टोटल दोनों पेपरों के बराबर हैं, पूर्णांक दोनों के बराबर हैं, दोनों दो दो सौ नंबर के हैं, लेकिन जीएस में 100 सवाल पूछे जाते हैं, एक सवाल वो 2 नंबर का होता है, 200 का। सीसेट में नंबर ऑफ क्वेश्चंस 80 हैं, इसलिए उनकी एक क्वेश्चन की वैल्यू ज्यादा है क्योंकि सम टोटल को बना बराबर बनाए रखा गया है। तो 2.5 नंबर का एक क्वेश्चन होता है सीसेट में। तो इस प्रकार 80 सवाल होते हैं, तो इन 80 सवाल की कुल वैल्यू जो होती है वो 200 मार्क्स की होती है। तो इस प्रकार ये दो पेपर हैं, ये दोनों मिला के 400। लेकिन ध्यान दीजिएगा कि यहाँ जो जनरल स्टडीज का पेपर नंबर सेकंड है, जिसे आप सीसेट के नाम से जानते हैं, सिविल सर्विसेज एप्टीट्यूड टेस्ट के नाम से जानते हैं, वो क्वालिफाइंग है। इसके नंबर जो है वो मेरिट लिस्ट तैयार करते समय इसके नंबर को नहीं जोड़ा जाता है, बल्कि इसमें केवल ये परीक्षण किया जाता है कि एक मिनिमम नंबर, एक मिनिमम क्वेश्चन अटेम्प्ट किया गया है स्टूडेंट के द्वारा कि नहीं। और उसमें ये कहा गया, इसमें ये, ये, ये डिसाइड कर दिया गया है कि सेकंड पेपर में जो भी स्टूडेंट तैंतीस फीसदी क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लेगा उसे क्वालिफाई मान लिया जाएगा। मतलब उसके जीएस के पेपर को, जीएस के मतलब प्रश्न पत्र को चेक किया जाएगा, फिर वहां मेरिट बनेगी जीएस के सवालों को लेके, जीएस में उसके मतलब फर्स्ट पेपर में परफॉर्मेंस को लेके उसकी मेरिट बनेगी। उसी मेरिट के आधार पर डिसाइड होगा कि वो बच्चा प्रीलिम्स क्वालिफाई कर रहा है कि नहीं कर रहा है। कहने का मतलब तैंतीस परसेंट की बात है, इसका मतलब है कि 80 सवाल में चाहे आप 27 सवाल ठीक कर लें या आप 80 के 80 सवाल ठीक कर लें, उसकी वैल्यू समान है। या 80 और 27 की वैल्यू इस रेफरेंस में समान है क्योंकि इसके नंबर जुड़ेंगे नहीं, केवल ये क्वालिफाई करता है, क्वालिफाई करवाता है कि आपका जीएस का पेपर जिसके आधार पर इस परीक्षा को आप क्वालिफाई करेंगे उसके लिए आप क्वालिफाई कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। ये संरचना है प्रीलिम्स परीक्षा की, जिसमें दो पेपर होते हैं। एक पेपर होता सामान्य अध्ययन first paper, general studies first paper, जो जिसमें 100 सवाल होते हैं 200 नंबर के। दूसरा पेपर होता है जनरल स्टडीज सेकंड पेपर, जिसे लोकप्रिय रूप में, पॉपुलर रूप में सीसेट के नाम से जाना जाता है। इसमें एक क्वालिफाइंग पेपर है, इसमें केवल 80 सवाल होते हैं और इसमें एक सवाल 2.5 नंबर का होता है, 200 नंबर का। तो ये है मतलब प्रश्न पत्र की संरचना। अब हम अगर ias Prelims Syllabus की बात करें और जनरल स्टडीज पेपर फर्स्ट के बारे में चर्चा करेंगे हम, उसका सिलेबस क्या है upsc के द्वारा ias प्री परीक्षा के लिए जनरल स्टडीज फर्स्ट पेपर के सिलेबस को क्या डिसाइड किया गया है। तो इसमें general issues on environment, environmental ecology, ये उसके मतलब सिलेबस में दिया गया है। Biodiversity and climate changes that do not require subject specialization. कहने का मतलब है कि जो ये जनरल इश्यूज हैं ऑन किसके बारे में, एनवायरनमेंट के बारे में, पर्यावरण के बारे में, इकोलॉजी के बारे में, बायोडाइवर्सिटी के बारे में, इन प्रश्नों का उत्तर देते समय किसी विशेषज्ञता या किसी अनुसंधान पूर्ण ज्ञान की आवश्यकता नहीं होती। जैसा कि आप जानते हैं कि सामान्य अध्ययन नाम से विदित है कि इसके लिए किसी विषय की विशेषज्ञता या अनुसंधान पूर्ण ज्ञान की आवश्यकता नहीं होती, बल्कि एक सामान्य दृष्टिकोण की आवश्यकता होती है। तो उसी में जो पहला इशू कहा गया है कि जनरल इशू, मतलब एक सामान्य समझ आपकी हो इन्वायरमेंट, इन्वायरमेंट के बारे में, इकोलॉजी के बारे में और बायोडाइवर्सिटी के बारे में, जैव विविधता के बारे में, इनके बारे में एक सामान्य दृष्टिकोण आपका हो, आपका सामान्य जानकारी हो। इसमें सामान्यतः ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं जिनका उत्तर कोई भी सुशिक्षित व्यक्ति बिना किसी विशेषज्ञता के, बिना किसी मतलब विशेष ज्ञान के सरल और सहज ढंग से दे सकता है। ऐसा विदित होता सामान्य अध्ययन नाम से ही। <clears throat> इसके सिलेबस का जो अगला पोर्शन जनरल साइंस, अब जनरल साइंस के कई पोर्शन होते हैं, उसमें जनरल साइंस में आपकी फिजिक्स आ जाती है, केमिस्ट्री आ जाती है, जूलॉजी आ जाती है, बायोलॉजी आ जाती है, ये सारे पोर्शन। और जनरल साइंस से थोड़ा सा हटके या इस टॉपिक से रिलेटेड, जैसे स्पेस टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी से सवाल पूछे जाते हैं, डिफेंस टेक्नोलॉजी उससे सवाल पूछे जाते हैं। तो इन सारी चीजों का एक जनरल, जैसे फिजिक्स आपको पढ़नी है तो फिजिक्स का ये मतलब नहीं है कि बर्नौली थ्योरम आपको सॉल्व करना होगा। बर्नौली थ्योरम के जो अप्लाइड पोर्शन है, जिसका व्यवहार में अनुप्रयोग किया जाता जा सकता है, उनकी सामान्य समझ आपके पास क्या है। मतलब साइंस का जो एप्लीकेशन है, साइंस का जो अनुप्रयोग है, उस अनुप्रयोग के बारे में आप क्या समझ रखते हैं, इसके बारे में मतलब आपका परीक्षण होता है जनरल साइंस के अंतर्गत प्रीलिम्स परीक्षा के लिए। Current events of national and international important, इस टॉपिक के माध्यम से किसी भी प्रतियोगी छात्र का देश और विदेश में जो घटनाएं घट रही हैं उससे कितना कितना अटैचमेंट है, क्योंकि इस परीक्षा के माध्यम से जहां आप जा रहे हैं वहां आपको इन घटनाओं, इन इवेंट्स, इन अफेयर्स के प्रति आपका अटैचमेंट होना होना जरूरी समझा गया है, तभी आप अपने दायित्वों का सही निर्वहन कर पाएंगे। तो इसीलिए upsc के सिलेबस में, ias प्रीलिम के सिलेबस में करंट इवेंट्स के रूप में नेशनल और इंटरनेशनल अफेयर्स को रखा गया है, उनके इंपॉर्टेंस को रखा गया है कि आप उनके इंपॉर्टेंस को कितना समझ पा रहे हैं, उसको समझने में कितना आप समर्थ हो रहे हैं। History of India and Indian national movement जो सिलेबस में है, मतलब भारत का इतिहास और भारत का स्वतंत्रता संघर्ष जो हमको प्रेरणा देता है, जो हमको इस बात से अवगत कराता है कि कितनी तमाम कठिनाइयों के बाद हमने स्वतंत्रता अर्जित की है। इंडियन हिस्ट्री हमको इस बात से अवगत कराती है कि भविष्य पास्ट में किस किस प्रकार की व्यवस्थाएं थी, वो वो, वो व्यवस्थाएं अब वर्तमान समय में कितना उपयोगी, कितना उपादेय हो सकती हैं, कितनी बेनिफिशियल बेनिफिशियल हो सकती हैं, या उनके आधार पर उन व्यवस्थाओं में कैसे परिवर्तन संशोधन करके वर्तमान परिस्थिति के सापेक्ष उसे हम बना सकते हैं। तो Indian history of India and Indian national movement ये आपके सिलेबस में है। इसी प्रकार इंडियन एंड वर्ल्ड ज्योग्राफी, जिसमें physical, social, economic geography of India and the world, इनके बारे में एक सामान्य जानकारी की अपेक्षा रखी जाएगी इस परीक्षा के माध्यम से प्रतियोगी छात्रों। मतलब भूगोल है, भूगोल में जो भौतिक भूगोल है, सामाजिक भूगोल है, वो आर्थिक भूगोल है, इनके बारे में। इसके अलावा ये, ये, ये दोनों चीजें, चाहे वो फिजिकल मतलब भौतिक भूगोल हो गया, सामाजिक भूगोल हो गया, आर्थिक भूगोल हो गया, इनके बारे में आप इंडियन और वर्ल्ड दोनों कंस्ट्रक्शन में आपके पास एक सामान्य जानकारी, एक सामान्य परसेप्शन होना चाहिए। इसके अलावा आपको एक पॉलिटिकली मतलब वर्ल्ड के बारे में, देश विश्व के बारे में, में आपको एक पॉलिटिकली, एक राजनीतिक पॉइंट ऑफ व्यू से एक जनरल अंडरस्टैंडिंग, एक सामान्य समझ आप में होनी चाहिए। इंडियन पॉलिटी एंड गवर्नेंस, भारतीय राज व्यवस्था और शासन, ये भी प्रीलिम्स के सिलेबस रखा गया है, जिसकी भी बड़ी भूमिका, जहां से सवाल ठीक ठाक पूछे जाते हैं। और इसके अंतर्गत जो सिलेबस दिया गया है उसमें कॉन्स्टिट्यूशन है मतलब संविधान, पॉलिटिकल सिस्टम है मतलब क्या राजनीतिक प्रणाली है, राजनीतिक पद्धति क्या है, पंचायती राज व्यवस्था है, पब्लिक पॉलिसी मतलब लोक नीति जो है, राइट्स इशू मतलब अधिकार संबंधी कुछ मुद्दों का जो जिक्र है उनको इंडियन पॉलिटी एंड गवर्नेंस के अंतर्गत रखा गया है। तो इसमें पूरे संविधान का अध्ययन है, हमारे यहाँ किस प्रकार के पॉलिटिकल सिस्टम को अपनाया गया है, हमारे यहाँ पार्लियामेंट्री फॉर्म है या प्रेसिडेंशियल फॉर्म है, जैसा आप जानते हैं पार्लियामेंट्री फॉर्म है, हमारे यहाँ फेडरल सिस्टम को अपनाया गया है या यूनिटी सिस्टम को अपनाया गया है। तो जैसा कि आप जानते हैं है तो फेडरल सिस्टम, लेकिन फेडरल सिस्टम में यूनिटी सिस्टम के तत्व प्रभावी हैं। पंचायती राज व्यवस्था क्या है, उसके उसका आरंभ किया गया, संविधान में उसे कहाँ रखा गया है, संविधान उसको संवैधानिक दर्जा कैसे दिया गया आदि के बारे में, पब्लिक पॉलिसी जो लोक नीति है, देश को, राज्य को एक लोक कल्याणकारी राज्य को बनाने में किस किस तरह की पब्लिक पॉलिसी का निर्माण है, पब्लिक पॉलिसी कितने प्रकार की होती है, इन सब के बारे में अध्ययन जो है वो इंडियन पॉलिटी और गवर्नेंस के अंदर अंतर्गत किया जाता है, जिसे ias प्रीलिम के सिलेबस में रखा गया है। इसी प्रकार राइट्स इशू, राइट्स इशू का मतलब है यहाँ केवल फंडामेंटल राइट्स नहीं है जिसका प्रावधान भारतीय संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद बारह से लेकर पैंतीस तक किया गया। यहाँ राइट्स इशू का मतलब है कि जो माइनॉरिटीज की जो राइट्स हैं, जो एस सी एस टीज के जो उनके अपने राइट्स हैं, इसी प्रकार यूं कह लीजिए वुमेन राइट्स हैं, इनके लिए जो मतलब वुमेन राइट्स कमीशन बने हैं, S C S T commission जो बने हैं, या यूं कह लीजिए कि माइनॉरिटीज जो कमीशन बने हैं, उनके क्या दायित्व हैं, उनकी क्या भूमिका है, उन्हें आ, किस प्रकार के मतलब रिस्पॉन्सिबिलिटी का, अकाउंटेबिलिटी का निर्वहन करना है, इन सारी चीजों के बारे में आपको अध्ययन करना होगा इंडियन पॉलिटी एंड गवर्नेंस के संबंध जो आपके ias Prelims में रखा गया है। सिलेबस तो बहुत संक्षिप्त लग रहा है, लेकिन आप जानते हैं जो चीजें छोटी होती है उससे गहराई ज्यादा होती है। तो इसमें अगर कॉन्स्टिट्यूशन लिख दिया गया है तो कॉन्स्टिट्यूशन बहुत सारी चीजें आ जाएंगी, उसमें एग्जीक्यूटिव बॉडी है, उसमें लेजिस्लेटिव बॉडी है, उसमें जुडिशरी बॉडी है, तो इन सबका अध्ययन आपको करना होगा। इसी प्रकार इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट, मतलब इंडियन जो इकोनॉमी वाला पोर्शन है और जो एक सामाजिक विकास की बात है जिसमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट है, मतलब सतत विकास की जो बात है, पॉवर्टी है, गरीबी से संबंधित जो बातें हैं, इंक्लूजन है, डेमोग्राफिक्स है, सोशल सेक्टर इनिशिएटिव एक्स्ट्रा, तो ये चीजें जो हैं वो upsc के द्वारा वो सिलेबस में इंक्लूड की गई हैं। अभी हम थोड़ा चर्चा करेंगे कि इन इन कंटेंट्स को पढ़ने के लिए आपके रिसोर्सेज आपके पास क्या हों। इन कंटेंट को तैयार करने के लिए आप किन रिसोर्सेस, किन बुक्स का, किस मैगजीन्स का या और कौन से ऐसे रिसोर्सेज हैं जिनके सहायता से, जिनकी मदद से आप इस परीक्षा को तैयार कर सकें और इस परीक्षा को क्वालिफाई कर सकें। तो हम एक एक उसके सिलेबस के एक एक कंटेंट पर बात करते हैं। जैसे हिस्ट्री है तो हिस्ट्री में एंशिएंट हिस्ट्री ऑफ इंडिया, इसके लिए जो सजेस्टेड बुक हम आपको दे रहे हैं, जो सजेस्ट कर रहे हैं, जिसको पढ़कर आप इस परीक्षा में सफलता आसानी से प्राप्त कर सकते हैं, तो ठीक है। जो ओल्ड एनसीईआरटी आती है वो आर एस शर्मा साहब की है, उनके द्वारा मतलब लिखित रचित है। ओल्ड एनसीईआरटी बहुत अच्छी लिखी गई है, वो इस पैटर्न पर है, तो इसको आप फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा आप मेडुअल हिस्ट्री ऑफ इंडिया इन्हीं की बुक है, इसे आप फॉलो कर सकते हैं। ओल्ड एनसीईआरटी बाय सतीश चंद्रा की किताब है, उसे आप फॉलो कर सकते हैं। मॉडर्न हिस्ट्री आप इसको फॉलो कर सकते हैं। इसी प्रकार एनसीईआरटी बाय विपिन चंद्रा के को आप फॉलो कर सकते हैं, मतलब हिस्ट्री वाले पोर्शन को आप तैयार करने के लिए, इतिहास वाले पोर्शन को आप तैयार करने के लिए। इसी प्रकार brief history of modern India वो राजीव अहिर साहब हैं, स्पेक्ट्रम पब्लिकेशंस हैं, तो ये सोर्सेज आप फॉलो कर सकते हैं वो हिस्ट्री वाले कंटेंट को तैयार करने के लिए। <coughs> इसी प्रकार इंडिया स्ट्रगल फॉर इंडिपेंडेंस, तो इसके लिए एक बहुत अच्छी बुक है जो विपिन चंद्रा साहब की है, जो बहुत ही अच्छी है और इस परीक्षा के यकीनन सवाल जो है इस बुक से कवर होते हैं, तो आप इसे फॉलो करेंगे विपिन चंद्रा साहब की। इसी प्रकार Indian art and culture by Nitin Singhania की किताब आती है, वो इंडियन आर्ट एंड कल्चर नाम से, इसको आप फॉलो कर सकते हैं हिस्ट्री वाले पोर्शन को तैयार करने के लिए। जो ias Prelims में हिस्ट्री का सिलेबस है उस सिलेबस को कवर करने के लिए इन इन रिसोर्सेस को आप फॉलो करके उस पर बेहतर पकड़ और तैयारी आप कर सकते हैं, बना सकते हैं। जाग्रफी के लिए आप एनसीईआरटी कह लें कि वो सिक्स अप टू नाइन तक ओल्ड सिलेबस जो एनसीईआरटी की छः से लेके नौ तक की बुक है उसे फॉलो करें, उसमें बहुत बेहतर ढंग से दिया गया है। और upsc इन बुक्स को जो एनसीईआरटी बुक होती हैं, इन्हें वो रेफरेंस बुक के रूप में भी इस्तेमाल करते हैं। अगर किसी सवाल को लेकर डिस्प्यूट आ रहा है तो एक रेफरेंस बुक के रूप में वो इन्हें फॉलो करते हैं। यहाँ से बड़ी मात्रा में सवाल आपको मिलेंगे, बड़ी संख्या में आपको सवाल मिलते हैं। इसी प्रकार एनसीईआरटी नाइन्थ से लेकर आप ट्वेल्थ तक जो न्यू सिलेबस है, ओल्ड सिलेबस में आप सिक्स टू नाइन तक की किताब को और जो न्यू सिलेबस में है एनसीईआरटी की वो नाइन्थ से लेके ट्वेल्थ तक की किताबों को फॉलो करेंगे, जो आपकी इस परीक्षा की तैयारी में आपके लिए बहुत मदद, मददगार होगा। वर्ल्ड एटलस आप ऑक्सफोर्ड फॉर स्टूडेंट, मतलब एक वर्ल्ड एटलस आपके पास हो, ऑक्सफोर्ड का हो या किसी और का हो, मतलब ऑक्सफोर्ड को मैं इसलिए आपको सजेस्ट कर रहा हूं क्योंकि मैंने इसको फॉलो किया है, तो ये आपकी तैयारी में एक बड़ा मददगार साबित हो सकता है। इसी प्रकार geography of India by Majid Hussain साहब, माजिद हुसैन साहब की बुक है, मतलब इंडियन ज्योग्राफी के लिए, ज्योग्राफी ऑफ इंडिया के लिए, भारतीय भूगोल को समझने के लिए, तो वो माजिद हुसैन साहब की किताब को आप फॉलो कर सकते हैं। या एक बुक और इसमें आती अलका गौतम की, वो भी बहुत अच्छी बुक है, उसे भी आप फॉलो कर सकते हैं। वर्ल्ड ज्योग्राफी आप सविंदर सिंह की किताब, बहुत अच्छी किताब लिखी गई है, उसमें कॉन्सेप्चुअल चीजें दी गई हैं, सरल उसकी सिंपल लैंग्वेज है, जो बड़े आसानी से आदमी उस पर अपनी समझ बना लेता है, अपनी पकड़ बना लेता है। तो डॉक्टर सविंदर सिंह की किताब है वर्ल्ड ज्योग्राफी पर, उसे फॉलो करें। इस कंटेंट के लिए, इस टॉपिक के लिए आप मैगजीन के रूप में भूगोल और आप नामक एक मैगजीन आती है, जो इस परीक्षा की तैयारी में बहुत सहयोगी है ज्योग्राफी कंटेंट के लिए। Geography and me, geography and you के नाम से जाना जाता है, भूगोल और आप के नाम से जाना जाता है, इसे आप फॉलो कर सकते हैं। इसी प्रकार इन्वायरमेंट के लिए आप शंकर ias, हालांकि ये इंग्लिश मीडियम है तो हिंदी मीडियम वाले भी इसे अगर इस किताब को पढ़ सकते हैं, बहुत ही बेहतरीन ये सोर्सेज है ज्योग्राफी तैयार करने का, ज्योग्राफी के अंतर्गत इन्वायरमेंट तैयार करने का। और नहीं तो आप आर राजगोपालन की किताब लें जो हिंदी मीडियम में अवेलेबल है। तो इन सारे रिसोर्सेज के माध्यम से आप जो है ज्योग्राफी पर जो ias प्री के तहत जो सिलेबस डिसाइड किया गया है वो पूरा सिलेबस कवर होगा और आप उस पोर्शन पर अपनी एक बड़ी पकड़ बना सकते हैं। पॉलिटी के अंतर्गत आप इंडियन पॉलिटी में एम लक्ष्मी किताब की किताब जो टाटा मैग्रा हिल प्रकाशन की बहुत अच्छी किताब है, वो उसी सिलेबस के अकॉर्डिंग लिखी गई है, आप इस किताब को फॉलो कर सकते हैं। हाँ, एनसीईआरटी में आप नाइन्थ टू टू ट्वेल्थ नौवीं क्लास से लेकर बारहवीं क्लास की किताब को जरूर फॉलो करें। ये आपके इस परीक्षा में पॉलिटी वाले कंटेंट के लिए, भारत संविधान और राज्य व्यवस्था वाले कंटेंट के लिए बहुत ही मददगार साबित होगी। इसी प्रकार आप डॉक्टर डी डी बसु की introduction to the constitution of India, मतलब भारतीय संविधान का परिचय नामक किताब है डॉक्टर डी डी बसु की, बहुत अच्छी किताब है। हालांकि ये किताब इंग्लिश मीडियम वालों के लिए ज़्यादा बेनिफिशियल है, क्योंकि डी डी बसु साहब ने इस किताब को मूल रूप से इंग्लिश वर्जन में लिखा था, बाद में उसका ट्रांसलेशन किया गया हिंदी मीडियम में डॉक्टर बी के शर्मा के द्वारा। तो थोड़ा सा उसमें कुछ मतलब यूं कह लीजिए कि वो किताब क्लिष्ट सी प्रतीत होती है जो हिंदी मीडियम लिखी गई। इसके अलावा आप बेर एक्ट को फॉलो कर सकते हैं जो आर्टिकल्स पर अपनी पकड़ बनाने के लिए, क्योंकि कभी-कभी बहुत संख्या में तो नहीं, आर्टिकल बेस्ड सवाल कम पूछे जाते हैं, <clears throat> लेकिन जो सवाल पूछे जाते हैं उन पर आप पकड़ बनाने के लिए बेर एक्ट को फॉलो कर सकते हैं। इसी प्रकार Indian constitution by doctor Braj Kishore Sharma, doctor B K Sharma को फॉलो कर सकते हैं। बी के शर्मा साहब वही हैं जिन्होंने डी डी बसु साहब के अंग्रेजी वर्जन को हिंदी में कन्वर्ट किया था, तो उसमें थोड़ा सा क्लिष्टता आ गई थी, वो किताब थोड़ा टफ हो गई थी, इसीलिए उन्होंने एक मौलिक किताब हिंदी मीडियम में लिखी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के नाम से, डॉक्टर ब्रज किशोर शर्मा की, उसे आप फॉलो कर सकते हैं। मैगजीन के रूप में आप आ, आ, इस पोर्शन को तैयार करने के लिए आउटलुक एक बेहतरीन मैगजीन है, इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल वीकली एक इंपॉर्टेंट मैगजीन है, इसी प्रकार इंडिया टुडे जो है एक बेहतरीन मैगजीन है। तो ये मैगजीन आपको इस पोर्शन की तैयारी में एक बड़ी मदद कर सकती हैं। इसके अलावा आप न्यूज़पेपर में अगर आप इंग्लिश में पढ़ने, इंग्लिश न्यूज़पेपर को पढ़ने में खुद को सहज महसूस कर कर रहे हो तो आप उसमें द हिंदू को फॉलो करें, और हिंदी में अगर आप पढ़ना चाह रहे हैं तो जनसत्ता को फॉलो आप कर सकते हैं। तो ये सारी किताबें, ये सारे कंटेंट, ये सारे सोर्सेस जो हैं वो आपको पॉलिटी वाले पोर्शन में आपको प्रिपेयर करने में बहुत मददगार साबित होंगे, इन्हें आप फॉलो कर सकते हैं। इकोनॉमी में आप Indian economy by Ramesh Singh को आप फॉलो कर सकते हैं। एक किताब आती है मिश्रा पुरी साहब की, उन्हें आप फॉलो कर सकते हैं। Economic development and policies in India, Jain and Ohri की किताब है, वो आपके लिए मददगार साबित हो सकती है। एनसीईआरटी की इलेवेंथ क्लास की, इलेवेंथ स्टैंडर्ड की बुक है, उसे आप फॉलो करें। इंडियन इकोनॉमी में आप एस एन लाल सर को फॉलो कर सकते हैं, बहुत अच्छी किताब है। मैगजीन में आप योजना को फॉलो कर सकते हैं, आप इकोनॉमिक सर्वे को फॉलो कर सकते हैं। न्यूज़पेपर में आप इस कंटेंट को तैयार करने के लिए इकोनॉमिक टाइम्स को फॉलो कर सकते हैं। बिजनेस स्टैंडर्ड को आप फॉलो करके इस कंटेंट की बेहतरीन तैयारी आप करते हुए आप इस परीक्षा को क्वालिफाई कर सकते हैं। साइंस में आप एनसीईआरटी को फॉलो करें। एनसीईआरटी में जो आप फॉलो करें नाइन्थ की, टेंथ की, इलेवेंथ की और ट्वेल्थ की, मतलब ninth, eleventh, ninth, tenth, eleventh और ट्वेल्थ, इन चारों स्टैंडर्ड की बुक को आप फॉलो करेंगे। इसके अलावा स्पेक्ट्रम है, टाटा मैग्रा हिल है, आ, मतलब सरदार सिंह की बुक है, इसमें साइंस रिपोर्टर को आप कर सकते हैं, विज्ञान प्रकृति प्रगति को आप फॉलो कर सकते हैं। और न्यूज़ पेपर में इस कंटेंट को तैयार करने के लिए आप द हिंदू को फॉलो कर सकते हैं आ, इस पर पकड़ बनाने के लिए। करंट अफेयर्स जिसकी एक बहुत बड़ी भूमिका होती है, करंट अफेयर्स से बहुत बड़ी मात्रा में सवाल पूछे जाते हैं, जो नेशनल और इंटरनेशनल इवेंट्स होते हैं उनसे बड़ी मात्रा में सवाल पूछे जाते हैं इन परीक्षा में, खासकर प्रारंभिक परीक्षा में upsc और स्टेट पीएससी दोनों में बड़ी मात्रा में सवाल पूछे पूछे जाते हैं। और इन पर आपकी एक बड़ी पकड़ होना चाहिए। बिना एक बड़ी पकड़ बनाए आप जो है इस परीक्षा को क्रैक नहीं कर पाएंगे, इस परीक्षा को आप क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। तो इसके लिए आप करंट अफेयर्स में द हिंदू अखबार फॉलो करें। आपको किसी न किसी न्यूज़पेपर को फॉलो करना ही होगा जिसमें रोजमर्रा की घटनाएं आती हैं, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय। अगर आप अंग्रेजी मीडियम के हैं, अंग्रेजी पढ़ने में आप सहज हैं, तो द हिंदू को उससे एक बहुत बड़ी कवरिंग हो जाती है। वो बहुत बड़ा मतलब नेशनल इंटरनेशनल इवेंट्स को कवर करता है। अगर आप नहीं हैं तो आप जनसत्ता को फॉलो करिए, आप दैनिक जागरण को फॉलो करिए, आप हिंदुस्तान को फॉलो करिए, ठीक है, उनका अध्ययन करिए, तो ये इसमें आपको एक बड़ी मदद है। इसी प्रकार पीआईबी प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो को आप फॉलो करें, विजन को आप फॉलो करें, क्रॉनिकल मैगजीन्स को आप फॉलो करें। न्यूज़पेपर में मैंने बताया था हिंदू अगर अंग्रेजी में सहज हैं, नहीं है तो आप दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण जनसत्ता को फॉलो करते हुए आप अपने इस परीक्षा की तैयारी बड़े सिंपली और बड़ी सरलता के साथ कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आज हम मतलब मुझे केवल ias प्री के जीएस के की एक स्ट्रेटजी को लेके मैं आपके सामने आया था। नेक्स्ट हम जीएस के का जो सेकंड पेपर है, जिसे जीएस पेपर सेकंड के नाम से जाना जाता है, इसे लोकप्रिय भाषा में लोकप्रिय नाम से सीसेट के नाम से जानते हैं। हम नेक्स्ट उसके संबंध में एक स्ट्रेटजी लेके आपके सामने आएंगे। और आ, हम अपना ये सेशन समाप्त करने के पूर्व आपको बता दें कि Unacademy जो है वो एक समिट टू पॉइंट जीरो नाम से एक ऑर्गेनाइज कर रही है।
बीस और इक्कीस फरवरी को, दो दिन के लिए, जिसमें सेवेंटी, सेवेंटी स्पीकर्स होंगे और ट्वेंटी डेज इसमें ट्वेंटी टॉक्स एंड डिस्कशन के इश्यूज होंगे इसमें, और थर्टी टू जो है वर्कशॉप होंगे। इसमें आप रजिस्टर होना चाहें तो रजिस्टर हो जाएं और Unacademy द्वारा प्रोवाइड किए गए इस समिट का आप लाभ लें, आप बेनिफिट लें। इसके अलावा Unacademy ने एक Unacademy कम्बैट प्रोग्राम को लॉन्च किया है, the most competitive gamified UPSC CSE battle is here नाम से, जिसमें सिक्सटी क्वेश्चन होंगे और ये क्वेश्चन होंगे फोर्टी फाइव मिनट्स के। अगर आप इसमें स्कोर करते हैं तो आप Unacademy के द्वारा विशेष सुविधाएं आपको प्रदान की गई हैं। इस, इस प्रतियोगिता का आयोजन जो किया जा रहा है ट्वेंटी एट्थ फरवरी को दिन में ग्यारह बजे। अगर आप इसमें विनर होते हैं या आप इसमें एक बेहतरीन रैंक आप कंटेन करते हैं, तो अगर आप रैंक कंटेन करते हैं, रैंक आपकी एक से तीन के बीच है, तो आपकी Unacademy के द्वारा सारी फीस माफ कर दी जाएगी, पूरा का पूरा फुल डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। इसी प्रकार इस, इस, इस टेस्ट, इस क्यूज, इस कंटेस्ट में आप रैंक हासिल करते हैं चार से दस के बीच, तो आपकी सेवेंटी फाइव परसेंट फीस जो है वो ऑफ कर दी जाएगी, डिस्काउंट आपको मिलेगा। आप अगर अपनी रैंक इलेवन टू फिफ्टी के बीच मेंटेन करते हैं, उसे कंटेन करते हैं, उसे ऑब्टेन करते हैं, तो फिफ्टी परसेंट आपकी फीस जो है वो माफ कर दी जाएगी, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। और इसी प्रकार यदि आप इक्यावन से लेके पाँच सौ के बीच रैंक को ऑब्टेन कर रहे हैं, प्राप्त कर रहे हैं, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट फीस आपकी माफ कर दी जाएगी, आपको डिस्काउंट दे दिया जाएगा। ठीक है, thank you दोस्तों। अगर आपको मेरा स्ट्रेटजी वीडियो मतलब ias पीस विभिन्न राज्यों के पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा मतलब प्रीलिम्स परीक्षा की तैयारी के बारे में स्ट्रेटजी ठीक लगी हो तो आप Unacademy को सब्सक्राइब करें और इस lecture को शेयर करें, लाइक करें, ताकि और लोगों तक ये बातें पहुंचे और जिसका लाभ लोगों को मिल सके। ठीक है, thank you.